Hello dear, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो ये सुबह का समय हो रहा है। सबसे पहले मैंने खिड़की बंद कर दी क्योंकि ये डायरेक्ट कैमरा पर पड़ता है तो बिल्कुल साफ़ नहीं दिखने लगता है। तो मैंने आधा पूजा कर लिया है और अभी तुलसी भगवान का पूजा नहीं किया है। आधा पूजा करते करते ही मैं चाय चढ़ाने आ गई क्योंकि जो शोभा है, जो हाउस हेल्पर है, उनका पूरा काम हो गया है लगभग। वो अब बालकनी पोछेंगे तो मैंने सोचा चाय मैं चढ़ा देती हूँ। अब पीछे वाला रूम पोंछते हुए, बालकनी पोंछते हुए जब तक वो पूरा कंप्लीट पोछेंगी सीढ़ी वगैरह, तब तक मेरा चाय बन जाएगा। लेकिन मैंने सोचा कि मैं चाय चढ़ा देती हूँ, नहीं तो ये निकल जाएँगे। और उसके बाद मैंने चाय चढ़ा दिया और चली गई मैं पूजा करने के लिए। लेकिन क्या हुआ कि वो फिर भी चाय नहीं पी, पता नहीं किस बात से चिढ़ी हुई रहती है और कभी कोई काम छोड़ती है, कभी बर्तन लगाना छोड़ देती है, कभी कहीं पोछा लगाना छोड़ देती है। मुझे ये समझ में नहीं आ रहा है कि इस तरह से क्यों कर रही है। एक दिन मैं आराम से बैठा कर बात करूँगी। एक दिन तो बहुत ज़्यादा ही मेरे से उलझ गई। सोलह अगस्त था, वही मैं अपने हस्बैंड के बर्थडे में जो बाहर खाने जा रही थी तो ब्लाउज मुझे कोई आ नहीं रहा था। जल्दी जल्दी मैंने सारे आ, मतलब पूरा ब्लाउज का ये ही निकाल दिया था बैग और लूज किया, जल्दी जल्दी पहना, उसी तरह रह गया। अधिक रात हो गया, वापस आने में साढ़े दस ग्यारह बज गया। उसी तरह से भाई मेरा घर है, ज़रूरी नहीं है कि उसके डर से मैं हमेशा डरी रहूँ, सब कुछ अंदर रखूँ। मेरे पास अगर बहुत कुछ है तो सब कुछ उनको दे दूँ, ये भी ज़रूरी नहीं है। सोलह अगस्त को मेरे से इतना लड़ाई की छोटे छोटे बात को लेकर के कि समझ में नहीं आया कि वो उस तरह से क्यों की। और सोलह अगस्त से लेकर के आज बीस अगस्त हो गया है, लेकिन पूरा मूड ऑफ़ रहता है। समझ में नहीं आता है कि क्या प्रॉब्लम है। एक दिन आराम से उनसे बात करनी होगी और इतना अच्छा मौसम किया है कि आप देख रहे हैं, एकदम अचानक से अंधेरा हो गया, बहुत तेज़ हवा चल रही थी, लग रहा था ऐसा कि बारिश होगी। तो यहाँ पर मैंने दिया, मेरा बुझ गया दीपक, तो मैंने अंदर रख दिया और तुलसी भगवान को धो लेती हूँ पोछा होने के पहले। उसके बाद मैं पूजा कर लूँगी, चाय मैंने चढ़ा ही दिया है। और ये आज घर से आ गए हैं, तो ये जो घर से आए हैं तो ये कुछ घर से मेरे जो ससुर साहब हैं, पापा जी कुछ कुछ सामान दे देते हैं, जैसे चना हुआ, मूंग हुआ, मसूर हुआ, कुछ कुछ दे देते हैं। तो मैंने अभी खोल कर देखा नहीं। और ये देखिए तुलसी का पौधा कितना अच्छा हो गया है। मैं किसी दिन पूरा आपको दिखाऊंगी, देखकर मन खुश हो जाएगा।
तो मत नहाइए।
उसके बाद मेरी बेटी रोने लगी, रोने लगी तो मैं बेटी को गोद में लेकर के मैं चाय बना रही थी, क्योंकि ये सुबह सुबह आए थे, रात भर ट्रेन में कितना भी सो कर आए थे, लेकिन ये सो गए थे।
मत नहाइए, पहले पढ़ने बैठिए, अभी दुकान उकान का रट मत लगाइए, पढ़ने बैठिए।
तो फिर जब ये बहुत ज़्यादा आवाज़ सुनने लगे इसके रोने का, फिर वो उठे उठे तो उन्होंने देखा मैं इनको, इसको किचन में लेकर काम कर रही हूँ। फिर वो बोले कि नहीं, इस तरह लेकर काम मत करो, इसका सर पलट जाएगा, तो तुम इसको आराम से पकड़ो, चुप कराओ इसको, और मैं चाय बनाता हूँ। जबकि इसको मालिश वालिश इसकी हो गई थी, लेकिन इसका थोड़ा सा पेट भरने में प्रॉब्लम हो रहा है एक दो दिन से, लेकिन इसका भी मैंने उपाय शुरू किया है और बताऊंगी मैंने क्या किया और काफ़ी मुझे फ़ायदा मिला है। तो यहाँ पर मैंने चाय चढ़ा दिया है, चाय तो पहले ही चढ़ा दिया था, और जब मैं पूजा करके आई तो मैंने देखा वो कि बालकनी का सीढ़ी भी नहीं पोछी है, वो चली गई। मैंने बेटा को बोला, देखो बेटा वो हैं क्या? तो नहीं, वो चली गई। मैं जल्दी से बालकनी गई, मैंने कहा, सड़क पे मैंने जाते देखा, मैंने कहा, शोभा चाय नहीं पिए तो नहीं, और सीधा निकल गई। पता नहीं किस बात को लेकर के मूड ऑफ है।
चाय पिएगी बाबू गे गे बाबू चाय पिएगी मेरी सोना लाजा बाबू।
तो जब बाबू रोने लगी तो मैं यहाँ पर आ गई, तो मेरे हस्बैंड बोला मैं चाय जो है छाँक लेता हूँ, तुम बैठो आराम से। तो तब मेरा बेटा बोला कि बिट्टू जो है मुझे बिट्टू बोलता है, जैसे कि आप लोगों को पता है, वो बाबू को गोद पे लिए है तो आप मुझे गोद में लीजिए। और थोड़ा सा इसीलिए लाड लगा रहा है कि ये दो दिन के लिए घर चले गए थे, दो दिन तीन रात, तो इसको मन नहीं लग रहा था, तो इसके लिए भी कुछ कुछ लेकर आए हैं। तो जब ये बोला कि आ, मुझे मतलब माँ उसको ली है, आप मुझे लीजिए, ये इसको गोद में उठा लिए। और यहाँ पर चाय बन गया है लगभग, ये चाय छाँक रहे हैं तो अब चाय पी लेते हैं। इसके पहले पपीता ये काट कर दे दिए थे हमको, और वही मैंने बाहर जाकर थैले से ही चाय पत्ती लाया, चाय पत्ती वगैरह भी लाए हैं, क्योंकि माँ के उसमें बहुत सारा सामान बचा हुआ था। हम तो तुरंत वहाँ से, चूँकि मेरा छठा सातवां महीना चल रहा था तो मैं मैके चली गई थी, तो अब ये जब जाते हैं तो पापा जी कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ दे देते हैं, और फिर मुंबई जाते हैं तो लेते जाते हैं। यहाँ पर मैंने सोचा जब तक हम लोग चाय पियेंगे मेरा बेटा भूखा रहेगा, तो मैंने दूध रोटी उसको मिला दिया। दूध रोटी बहुत ही अच्छा होता है, डॉक्टर रिकमेंड करते हैं बासी रोटी खाने के लिए, मुझे नहीं ये पता था, तो मैंने उसको दूध रोटी दिया है। और यहाँ पर मैं चाय वाय पीने के बाद लगभग अभी दस बज रहा है, क्योंकि थोड़ा सा बात होने लगी। वही जो मेरे जेठ का लड़का गिरा है उसकी कंडीशन इतनी ख़राब है कि क्या बताऊँ, दोनों किडनी ख़राब हो गया। अगर कोई किडनी भी दे तो लगाने में इतना खर्च है, उनके पिताजी को इतना इनकम नहीं है। महामृत्युंजय जाप शुरू हो गया है, सब लोग डोनेट कर रहे हैं, लेकिन डोनेट में ज़्यादा से ज़्यादा चार पाँच लाख रुपया जमा हो पाएगा। डॉक्टर बोल रहे हैं इनको अंदरूनी भी बहुत ज़्यादा चोट है। अब देखिए क्या होता है, सब भगवान के हाथ में है dear. आप लोग भी अगर मेरा सुन रहे हैं तो ईश्वर से प्रार्थना करिए। उनतीस साल का वो है मेरे जेठ का लड़का, ज़िंदगी और मौत मौत के बीच में लड़ रहा है, वेल्लोर में इलाज चल रहा है। तो यहाँ पर मैंने उधर चावल चढ़ा दिया, कढ़ाई चढ़ा दी और सब्ज़ी काट के मैंने सोचा इधर आलू बॉयल कर लिया है इंडक्शन पर। मैंने सोचा जल्दी से खाना बना लूँ, क्योंकि दो महीने से, दो महीने से नहीं, मेरा जब बाबू होने से इक्कीस दिन हो गया था उसके बाद तो यही बना रहे हैं दिन में। तो ये भी इंसान है, ये भी इनको भी लगता होगा कोई बनाए अब। और दो दिन से चूँकि मुझे आदत पड़ गई बनाने की, तो मैंने सोचा कि मैं सब्ज़ी में छौंक लगा देती हूँ। इधर आलू बॉयल हो रहा है और दाल चढ़ा दूँगी, चावल चढ़ा दिया, उसके बाद थोड़ा सा इनको बोलूँगी आप देख लीजिए। लेकिन इतना करते करते चूँकि साढ़े दस हो गया, बात करने लगे हम लोग, उसमें लेट हो गया, थोड़ा सा रूटीन इधर उधर हो गया। अब मेरे बेटी का टाइम हो गया मालिश का, वो इतना रोने लगी, इतना रोने लगी, तब ये बोलें कि चलो तुम बहुत हेल्प कर दी, सब्ज़ी वगैरह काट दी हो उधर चावल चढ़ा दी हो तो मैं इधर कुकर में दाल, और ये वाकई दाल इतना अच्छा बनाते हैं कि बहुत ज़्यादा टेस्टी बनाते हैं, इतना अच्छा मेरे से नहीं बनता है। तो ये भी स्नान कर लिए थे तो ये बोले मैं दाल बना देता हूँ, क्योंकि दाल पी लेती हूँ मैं दो तीन बार और दाल और सब्ज़ी में छौंक लगा देता हूँ, तुम जाओ बाबू को देखो, क्योंकि लगभग साढ़े दस, पौने ग्यारह हो गया था। घर से आए तो गाँव घर का बातचीत होने लगा, उसमें समय निकल गया और यहाँ पर खाना बन गया है। ग्यारह बजकर बीस मिनट यहाँ पर हो रहा है, क्योंकि आज इनको लेट से थोड़ा जाना था। तो ये मेरा बेटा वीडियो बना रहा है, अचानक से मोबाइल उठाया और बनाना शुरू किया। मैंने कहा चलो सही है, सीख रहा है, आगे मुझे काम देगा। तो दाल चावल सब्ज़ी और ये घी मैंने खुद निकाला है तो इसको दे दिया। और बेटा को मैं कटोरी में मिला कर देती हूँ, जिससे कि वो चम्मच से उठा उठा के खा लेता है, नहीं तो वो बहुत परेशान करता है, फिर बोलेगा आप खिलाइए तुम खिलाओ। इस तरह से खाना रेडी है और खाना पीना खा के ये ऑफिस चले जाएंगे। यहाँ पर हॉल में ये चादर कई दिनों से बिछा हुआ था और दो ब्लैंकेट मैंने निकाला था धूप लगाने के लिए। और भादव में सिंह नक्षत्र जब भी आएगा तो कपड़े सब में भी धूप लगाना होता है, लेकिन दो ब्लैंकेट जो मैं ट्रंक साफ़ करने के लिए उसको खोला था, ब्लैंकेट निकाला था, तो मेरे बेटे से उस पर दाल चावल गिर गया था, फिर मैंने उसको धोया, उसको सुखाया, तो वो बाहर ही था, तो उसको भी मुझे रखना है आज फोल्ड करके। और बेडशीट भी चेंज करना है कि हॉल में तो ये जो बिछावन है ये थोड़ा सा बड़ा है, मैंने उधर उसको लटका दिया है और बिल्कुल ये गद्दा अजीब सा दे दिया है, बिल्कुल फ्लैट गद्दा दिया नहीं है, तो इस बिछावन पे ज़रा सा भी बैठने पर ये पूरा सिकुड़ जाता है। फिर भी हॉल में है तो इसको साफ़ करना पड़ेगा। और मैं इधर कपड़ा भी साफ़ करने में लगी हूँ क्योंकि बहुत सारा कपड़ा जमा हो गया है और कुछ कपड़े ऐसे हैं जो कि हैंड वाश होता है, जैसे कि इनके ऑफिस का शर्ट पैंट हुआ, बाबू का फ्रॉक वगैरह हुआ, बेटा का आ, कुछ बनियान पैंट हुआ, आ, जो कि हैंड वाश करती हूँ, उसको मशीन में नहीं डालती हूँ। और डेली यूज रफ वाला जो कपड़ा होता है उसको तो मशीन में इतना कौन करेगा, तो मैं बाल्टी में हैंड वाश वाला रख दूँगी। अगर ये हो सके तो शाम में करेंगे, क्योंकि बाबू का, छुटकी का और इनका ही है। और यहाँ पर मैं बेटे से टेबल पढ़ने को बोल रही हूँ, वो टेबल पढ़ रहा है। सारा चीज़ फोल्ड करने के बाद आज मैंने सोच लिया है कि सारे जगह का बेडशीट चेंज कर लूँगी, जिससे कि एक बार धो देती हूँ। और पहले तो मैं रोज़ बेडशीट सोने वाला चेंज करती थी, लेकिन अब चूँकि बेटी को अलग बिछावन पर सुलाती हूँ तो उस पर उसको बिछा देती हूँ, दो तीन दिन तक मेरा वो बेडशीट चल जाता है। तो मैंने बाबू को हॉल में दे दिया और अब मैं रूम का भी बेडशीट चेंज कर लूँगी। तो पता नहीं आप लोगों को कई बार बताया है बेड पर कहाँ से धूल आ जाता है, तो जो पिलो कवर मैं चेंज करती हूँ उसी से मैंने बेड को झाड़ दिया है। और मौसम तो कभी अंधेरा करता है, कभी उजाला करता हूँ क्योंकि इतना बिजी लाइफ है कि इतना समय ही नहीं मिलता है। सुबह उठिए, कैसे सुबह निकलता है, मैं शुरू से एक दिन आपको सुबह से दिखाऊंगी, सुबह उठकर मैं क्या क्या करती हूँ और कैसे समय निकलता है मैं बता नहीं पाऊँगी। हर दिन सोच के रखती हूँ। मैंने पेटीकोट निकाला है, उस दिन आप लोगों ने देखा कि कुछ आयरन किया हुआ था उसको मैंने रख दिया, कुछ डेली पहन रही हूँ, अलग अलग कलर का साड़ी पहन रही हूँ तो पेटीकोट पहन रही हूँ उस पर। तो वो पेटीकोट मतलब कि मैंने पंद्रह बीस पेटीकोट था जिसमें मुझे आयरन करना था, जिसमें पाँच सात पेटीकोट में कर लिया है। रोज़ सोचती हूँ कि बैठूँगी, लेकिन ऐसा ऐसा काम होने लगता है। और अपने अनुसार मैंने रूटीन तो बनाया है, सुबह से लेकर के तीन बजे तक मेरा रूटीन बिल्कुल सही चलते रहता है, लेकिन शाम होते ही वो कभी उठ जाएगी, कभी रोने लगेगी, क्योंकि अब बड़ी होने लगी है, वो हमेशा सोई नहीं रहेगी। तो मैं पाँच बजे के बाद मैंने ये सोच लिया है पाँच बजे के बाद वो जब सोए तब मैं रोटी बना लूँगी। मैं बिल्कुल नहीं सोचती हूँ कि नौ बजे बनाना है, आठ बजे बनाना है, क्योंकि उसको रुला कर मैं बना नहीं सकती हूँ और अधिक रात होने पर मुझे भी परेशानी हो शुरू हो जाती है। तो यहाँ पर लगभग सात बज रहा है शाम का और मैंने रोटी बना लिया है क्योंकि मेरी बेटी सो रही है और छः से सात के बीच में उसको तेल देने का रूटीन है और बेटा को नाश्ता देने का रूटीन है मेरा। तो मैंने उसको साढ़े छः के आसपास तेल दिया, छः बीस के में उसका तेल कंप्लीट हो गया, फीडिंग कराया तो वो सो गई। जैसे ही वो सोई मैंने जल्दी से रोटी बना लिया है। तो रोटी बनाते ही आधा काम ख़त्म हो जाता है kitchen का और दिन का थोड़ा सा सब्ज़ी बच गया है जिसको मैंने अभी गर्म किया है, इसको प्लेट में रख लूँगी। और दाल है जो कि मसूर का है, इसको तो मैं फेंकती ही नहीं हूँ, दो तीन बार गर्म कर लेती हूँ। अगर ख़राब होने का अधिक डर होता है तो फ्रिज में रख लेती हूँ। और अब वो आएंगे, अगर कुछ बोलते हैं सब्ज़ी बनाने तो मैं बना लूँगी। वैसे वो परेशान अभी बिल्कुल नहीं करते हैं क्योंकि वो समझ रहे हैं कि कितना इसको मुश्किल है। वो तो मैं ही हूँ जो खड़ी होकर इतना काम का रफ्तार मैंने पकड़ लिया, धीरे धीरे अब सोचती हूँ सारा काम कर ही लूँगी। तो यहाँ पर मैंने सब कुछ खाली करके रख दिया है। कुछ बर्तन है, ग्लास वगैरह, कप वगैरह जो कि बॉर्नविटा वगैरह में पिएगा मेरा बेटा, हम लोग दूध पियेंगे तो उसको मैं धो लूँगी। और अगर ये आठ बजे के पहले आते हैं तो ये एक बार चाय भी बनाने बोल देते हैं तो कप छक, चाय छक्कन जो होता है, चाय छन्नी वगैरह मैं धो लूँगी। और रोटी बन गया है मेरा, सब्जी खाली कर दिया, दाल खाली कर दिया। अब दो महीना लगभग हो चला है तो गोंद का लड्डू का भी मैंने सारा सामान मंगा लिया है। मुझे गोंद की लड्डू भी बनानी है, इसमें आदमी का हेल्प चाहिए होता है, लेकिन मेरे पास तो कोई है नहीं जो मुझे हेल्प करेगा, सब कुछ मुझे खुद ही करना होगा dear. इसीलिए अब तक नहीं बनाया था, मैंने कई वीडियो में बताया है घी खाने से मुझे परेशानी हो गई थी, आगे भी मैं शेयर करूँगी कि मुझे क्या दिक्कत हो गई थी। तो कुछ कप ग्लास मैं धो लेती हूँ और इस तरह से मेरा सारा काम हो गया। तो उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने ब्लॉग को एंजॉय किया होगा dear. बने रहिएगा इस चैनल के साथ। Video पसंद आए तो like करिएगा, चैनल को subscribe करिएगा और comment करिएगा।
तो इस Video को यहीं पर करते हैं एंड। बिल्कुल परेशान हो गए हैं आज, दिन भर ऐसा ऐसा काम किए जो कि रिकॉर्ड भी नहीं कर पाए हैं, बहुत परेशानी हो जाती है। तो इस Video को यहीं पर एंड करते हैं। बेटी मेरी रो रही है, मिलती हूँ मैं आप लोगों से आगे अगले दिन। बाय बाय dear, अपना ध्यान रखिएगा। Bye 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 bye, love you.